आज हम सिर्फ़ दो कच्चे केले से और दो कच्चे आलू से रसीली सब्ज़ी बनाएँगे एकदम अलग तरीके से। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हम सब्जियों को काट लिए हैं और आप सूखा मसाला तैयार करेंगे। यहाँ पर हम धनिया पाउडर ले लिए हैं और आधा चम्मच हल्दी पाउडर है और आधा चम्मच से कम जीरा पाउडर और तीखे के अनुसार लाल मिर्च का पाउडर लेंगे और यहाँ पर हम गरम मसाला ले लिए थे। अब इसको हमें अच्छे से मिला लेना है। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के मिलाएँगे, इसका घोल बनाकर तैयार करेंगे ताकि मसाला फूल सके। देखिए, इसमें हम पानी डाल के अच्छे से घोल तैयार कर लेंगे और इसको साइड में रख देंगे। तब तक हम सब्ज़ी जो काट के रखे हैं, वह उसको भूनना है हमें थोड़ी देर के लिए। अब गैस पर हम कढ़ाई रख दिए थे, इसमें हम थोड़ा सा तेल डाले हैं, सरसों का तेल है। और जो केला है और आलू है वह काटे थे, वो उसमें डालकर अच्छे से हमें भूनना है, गोल्डन ब्राउन तक भूनना है। इसको हमें अच्छे से क्रिस्पी थोड़ा सा भून लेना है। ऐसे सब्ज़ी बनाएँगे तो आप लोग को भी ज़्यादा पसंद आएगा। देखिए, हम एकदम देसी स्टाइल बना रहे हैं सब्ज़ी। तो देखिए, इसको भून चुका है, दो मिनट लगा है भूनने में। तब भुनी हुई सब्ज़ी को निकाल लेंगे। फिर से उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे और यहाँ पर हम मेथी का तड़का दे रहे हैं। आप चाहते हैं यहाँ पर जीरा का भी तड़का दे सकते हैं। और एक चॉप किया हुआ प्याज रखे थे बारीक काट कर, वह डाल देंगे और इसको अच्छे से मिलाकर भूनना है। गोल्डन ब्राउन तक हमें यह भूनना है। देखिए, यह भून चुका है। यहीं पर हम जो अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का कुट कुट दरदरा कूटा हुआ पेस्ट था वह डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिलाकर थोड़ी देर के लिए हमें ये भी भूनना है ताकि इसका जो कच्चा पन है वह निकल जाए। और जो मसाला हम पानी डालकर फूलने के लिए रखे थे वह डाल देंगे सारे के सारे। और यहीं पर हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। यहाँ पर हम डेढ़ चम्मच नमक डाल रहे हैं और मसाला डालने के बाद इसको हमें चला लेना है अच्छे से। इसको भी हमें थोड़ी देर के लिए भूनना है। देखिए मसाला हमारा थोड़ा सा भून चुका है। वो उसी कटोरी में थोड़ा सा पानी ले लेंगे और उसको मिला लेंगे अच्छे से और डाल देंगे पानी ताकि जो मसाला है अच्छे से भून सके। देखिए मसाला हमारा भून चुका है और तेल जो तेल जो तेल है वह छोड़ चुका है। यहाँ पर हम थोड़ा सा कसूरी मेथी ली है, उसको थोड़ा हाथ से क्रश कर कर डाल देंगे। कसूरी मेथी डालेंगे तो सब्जी का स्वाद है तो अच्छा लगता है। तो देखिए हमारा जो मसाला तेल छोड़ चुका है। अब जो हम कच्चा केला और आलू था जो उसको भून के रखे थे, फ्राई करके रखे थे, वह डाल देंगे सारे के सारे और इसको अच्छे से में मिला लेना है। देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है। तो आप ज़रूर बनाइए इस तरह की सब्ज़ी, बहुत अच्छा लगता है खाने पर। यहाँ पर हम पानी लिए थे, एक लोटा पानी है, छोटा सा लोटा है, उसी लोटे से हम पानी डाल देंगे। आप ग्रेवी अपने अनुसार रख सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं, चाहे तो इसको सूखा भी बना सकते हैं। अब इसे यहाँ पर हमें मिला लेना है अच्छे से। अब यहाँ पर हम ढक कर पकाएँगे तकरीबन पाँच मिनट के लिए, तेज़ आंच पर पकाना है हमें। देखिए अब पका लिए हैं, अब ढक्कन हटा लिए हैं। देखिए कितना अच्छे से बन के तैयार हुआ है। हम इतना ही ग्रेवी रखेंगे। यहाँ पर हम अपना गैस बंद कर देंगे और देखिए कितना अच्छा से सब्जी हमारा बन के तैयार हुआ है। प्लीज़।